गुद बॉर्निंग फ्रेंट्स मैं डॉक्टर वी के मिश्रा फ्रॉम गैस्टु लेवर हास्पिल स्वरुप्लिंगर खानपुर्ट अब अपनी सीरीज में आज बात करेंगे इसोफेजल केंसर के ट्रीटमेंट के बारे में यह क्या अलग-अलग मोडैलिटीज हैं विच केंगे यूटिलाइज फॉर ट्रीटिंग इसोफेजल केंसर नौ ध्यान से देखें ट्रीट्मेंट प्रोटोकॉल को यह इसपर डेपेंडेंट है कि जो केंसर की टाइप है वो इस पर dependent है कि patient की overall health कैसी है in the sense कि health क्या malnutrition है या एकदम बिलको nutrition poor है या साथ में कोई दूसरे diseases है जैसे कि diabetes है heart disease है सांस की बिमारी है तो जो overall health है वो तीसरा factor है और number 4 हमेशा इस पर dependent है कि patient का overall preference क्या है for treatment क्यों चार चीज़े हैं यह determine करती है कि कौन सा treatment का जो protocol है वो offer किया जाएगा number one is the surgery जहां तक surgery या operation के सवाल है is always the first choice scientifically ऐसा माना जाता है कि surgery may be alone कि सिर्फ operation किया जाए और उसके अलाबा किसी भी दूसरे treatment की जरूरत ना पड़े कभी ऐसा भी होता है कि operation की भी जरूरत पड़ती है इसके अलाबा दूसरे जो modalities है उनको भी utilize करने की जरूरत पड़ती है नो हम अगर surgery को ध्यान से देखें तो वो तीन उसमें आएगी steps में या तीन shape में आएगी नमबर बन अगर खाने के जो नली है उसमें जो tumor है वो बहुत ही छोटा है बहुत ही छोटा है that means stage 1 है और stage 2 है अगर यह बहुत छोटा है तो उसको जो निकालने का तरीका है वो बिलकुल अलग है नमबर 2 पर आती है esophagectomy या surgery to remove a part of the esophagus in the sense कि खाने के नली का एक हिस्सा निकालके अलग कर दिया जाता है इसे कहते हैं esophagectomy यह वास्तों में stage 2 onwards या stage 3 stage 4 के लिए important है नमबर 3 है surgery to remove part of the esophagus in upper part of the stomach इसका मतब है कि खाने की नली का पोर्षन या थोड़ा सा खाने की थेली का पोर्षन दोनों निकालके अलग कर दिया जाते हैं इसे कहते हैं esophagectomy तो जहां तक surgery का सवाल है यह तीनों चीज़े हैं अगर छोटा सा tumor है तो endoscopically निकाला जाएग अगर उससे ज़्यादा है तो esophagectomy की जाएगी याने खाने की नली के पोर्षन को निकाला जाएगा और अगर special situations हैं तो esophagectomy होगी इसका मतब यह है कि खाने की नली का हिस्सा और थोड़ा सा खाने की थेली का हिस्सा दोनों को निकाला जाएगा देखिए कि बहुत अगर small tumor है तो सिर्फ endoscopy की द्वारा एक process होती है जिसे कहते है endoscopic mucosa resection उसके जरिये से यह जो growth है इसको इस तरह से कटके निकाल करके अलग किया जा सकता है इसमें किसी भी तरह की open surgery की जरूरत नहीं है नमबर तू पर आते ही isoveject में जो isoveject में होती है इसमें खानी की नली और उसका adjoining जो area है tumor के साइद उसको निकाल के बिलकूर अलग किया जाता है अगर आसपास कुछ lymph nodes होते हैं उनको भी clear किये जाते हैं और फिर खानी की जो नली है उसको खानी की तहली से directly जोड दिया जाता है इस तरह के जो operation है वास्तों में यहां से खोल के किया जा सकता है यह ट्रांस हाइटल भी यहां से किया जा सकता है depending upon कि खाने की नली में tumor किस spot पर है तो इस second जो है is the isoveject me नमबर थ्री पर आते है isophego gastectomy जिसमें खाने की नली का portion और थोड़ा सा खाने की तहली का portion दोनों निकाले जाते हैं यह वास्तों में अगर खाने की नली में नीचे की तरफ tumor है या कि जो gasto-esophagal junction है उस पर tumor है अगर यह दो situation में tumor है तो इस तरह की जो surgery है उसको वास्तो में offer किया जाता है कि जिसमें खाने की नली का नीचे की हिस्सा भी निकाला जाता है यह थोड़ा सा खाने की तहली का हिस्सा भी निकाला जाता है लेकिन यह बास सही है कि जब भी इस तरह के cancer के लिए operation होता है वो open surgery हो सकती है वो leproscopic surgery हो सकती है वो depend करता है कि जो surgeon की expertise कैसी है लेकिन कोई भी अगर surgery होती है तो तीन रिक्स का मेशा रहेंगे नमबर वान infection का risk रहेगा नम बर टो bleeding का risk रहेगा नमबर थ्री leakage का हमेशा risk रहता है विकास एक जो नहीं anastomosis create की जाती है जिससे हल्का सब्लीक का हमेशा डर रहता है अगर कॉम्प्लिकेशन हैं तो क्या ट्रीटमेंट प्रोवाइड होता है से फर एक्जामपल किंसर इसोपेस के चलते हैं खाने की जो नली है वो पूरी तरह से बंद हो गई इन खाना बिलकुल आगे नहीं जा रहा है इन पेक्ट पानी तक आगे नहीं जा रहा है तो क्या किया जाएगा सबसे पहले हम कोशिश करते हैं कि स्टेंट प्लेस किया जाए जैसा कि आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है ये जो एंडुसकोप है एंडुसकोपिक प्रोसेस है उसके जरिये से stent को place किया जा सकता है अगर ये stent place किया गया तो liquid semi-solid diet लेने में कोई problem usually नहीं होती है एक बार stent place किया गया तो वास्तों में जब तक आप फिक नहीं हो जाते हैं जब तक क्या disease process है stent अपने जगर पर ही रहता है नो कभी ऐसा भी होता है कि हमें temporarily रास्ता तयार करना है तो हम endoscopy की दौरा एक dilatation कर सकते हैं which is known as endoscopy dilatation लेकिन ये बात बिलकुल सही है कि सर्जरी है, किमो तरेपी है, रेडियो तरेपी है, फोटो डाइनिमिक तरेपी है लेजर तरेपी है ये सब इस तरह की process हैं जो वास्तों में रास्ता बना के खाने की जो नली है, उसको open करने की ताकत रखती है, so that आप जो कुछ खाएं, वो आसानी से आपके पीट में जा पाए, लेकिन कभी हमें temporary nutrition प्रवाइट करने का इंतजाम करना पड़ता है, अगर हमें temporary nutrition प्रवाइट करना है तो हमारे पास में तीन विकल्प होते हैं नमबर वन, हम एक feeding tube place कर सकते हैं, खाने की थेली के अंदर तो उसमें से हम आपको nutrition देते चले जाएंगे, और खाने की नली totally bypass हो गई, second is कि अगर थोड़ सा भी रास्ता है तो हम नाक के द्वारा एक tube pass कर देते हैं, जो खाने की थेली तक जाती है, इसे कहते हैं rice tube जैसा आपको photograph में दिखाई दे रहा है नमबर तीन पर आते हैं judgment feeding tube जिसे हम जो abdomen है उसमें place कर देते हैं, आपके छोटे आँख के अंदर, यान उसके जरिये से feeding आपको चालू करा देते हैं now the next one is the chemotherapy जो chemotherapy उसको है उसको आप ध्यान से देखिए, जो chemotherapy है वो adjuvant chemotherapy होती है adjuvant chemotherapy वो होगी जो कोई भी surgery के बाद दी जाती है एक new adjuvant chemotherapy होती है यह वो chemotherapy है जो किसी भी surgery के पहले दी जाती है तो जो chemotherapy है वास्तों में radiotherapy या radiation के साथ कमाइन की जा सकती है या सिर्फ अकली दी जा सकती है बहुत सारे advanced cancers होते हैं जो के दूसरे organs में भी फैले हुए हैं तो scientifically ऐसा माना जाता है कि जो chemotherapy is the only answer जो आपको provide किया जा सकता है unfortunately अगर ऐसा है कि जो cancer है वो खानी की नली के अलावा lungs में भी है liver में भी दिखाई दे रहा है तो शायद chemotherapy is the only one जो आपको provide की जाएगी जहां तक radiotherapy का सवाल है या radiation therapy का सवाल है ये दो तरह सी दी जाती है one is the external beam radiotherapy जैसा आपको photograph में दिखाई दे रहा है या breaking therapy जो अंदर ही अंदर immune probe के द्वारा दी जाती है जो directly tumor को खाने की नली के अंदर ही radiation provide करती है radiotherapy के हमेशा थोड़ थोड़ side effect आएंगे जैसा sunburn जैसा picture आएगा जैसा आपको photograph में दिखाई दे रहा है कभी-कभी अंदर इतनी swelling होती है कि आपको खाना निगलने में कभी temporarily थोड़ सी problem भी हो सकती है कभी कभार accidentally radiation से जो nerves है उनके damage होने का हमेशा डर रहता है now the question is कि क्या सिर्फ chemotherapy ही दी जाएगी या सिर्फ radiotherapy ही दी जाएगी या combination दिया जाएगा chemotherapy and radiotherapy का it all depends upon कि combined therapy आपको कब दी जाएगी ये बात बिल्कुल सही है कि आप combination therapy दी जाते है तो जो efficacy है वो दोनों की हमेशा better हो जाती है जो combination chemotherapy and radiotherapy है वास्तों में ये सिर्फ treatment की एक modality हो सकती है it is quite possible कि यही एक treatment है जो provide किया जा सके in the sense कि cancer is this stage में है कि सिर्फ chemotherapy मिलेगी और radiotherapy मिलेगी और कुछ नहीं किया जाएगा कभी ऐसा भी किया जाता है कि आपको chemotherapy and radiotherapy दी जाती है और उसके बात फिर surgery plan की जाती है कि operate करके अलग कर दी जाए उतने portion को जिसमें cancer है जब भी हम combination therapy use करते हैं तो उसके हमेशा थोड़ी न थोड़ी problems तो होती है in the sense कि जो side facts है वो monotherapy की comparison में combination therapy में हमेशा जादा होंगे तो जब भी खाने की नली में कोई problem है और cancer जैसी चीज़ सामने आती है तो कुछ questions ऐसे हैं जो आपको अपने doctor से पूछना चाहिए number one कि खाने की नली का जो cancer है मेरी खाने की नली के किस portion में है second question would be कि ये जो खाने की नली में cancer है ये कितना advanced है number three मेरी biopsy क्या कहती है कि ये किस तरह का cancer है and इस cancer की staging के लिए मुझे और किन test की जरूरत है तो अगर आप ध्यान से देखें कि जो खाने की नली का cancer है is one of a very common cancers और जहां तक इसके cancer के treatment के protocols का सवाल है या तो ये surgery अकेली हो सकती है या एक chemotherapy अकेली हो सकती है या रेडियो थरेपी अकेली हो सकती है तीनों चीज़ें हो सकती है या ये तीनों चीज़ें combination में हो सकती है रेडियो थरेपी, विथ कीमो थरेपी, रेडियो थरेपी, विथ कीमो थरेपी, एंड सजरी, तो यह कॉमिनिशन जो थरेपी हैं, they are equally important as far as the treatment is concerned. अगर cancer isophagus के treatment protocols को समझने में, यह वीडियो आपको help करता है, तो इसको जरूर शेयर करें. मैं Dr. V. के मिश्रा, from guest to liver hospital,